वक्त ने किया क्या हसीं सितम, हम रहे न हम, तुम रहे न तुम। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र दत्त और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. किसी ने बहुत खूब कहा है कि वक्त बहुत बेलिहाज है। दोस्तों, ये जो आशियाने आप देख रहे हैं, ये जो घर अभी आपने देखे हैं, ये आशियाने कुछ दिन पहले तक यहाँ बहुत गहमा गहमी का माहौल था। खास करके जब इलेक्शंस आते थे तो यहाँ मेले जैसा माहौल होता था। जब तक उम्मीदवारों के नाम घोषित नहीं हुए थे तो यहाँ पर लोगों का आना जाना लगातार जारी था। सुबह शाम बैठकें हो रही थी, लेकिन जैसे ही उम्मीदवारों के नाम घोषित हुए, यहाँ से लोग यूं गायब हो गए जैसे गधे के सिर से सींग। लोगों को जैसे इस घर से डर लगने लग गया है। दोस्तों, ये जो आप घर देख रहे हैं, अभी जो आपको तस्वीर दिखाई है, ये है चंडीगढ़ की पूर्व सांसद kirronkher जी का घर। kirronkher पिछले 10 साल यहाँ पे सांसद रही हैं, एमपी रही हैं। इलेक्शन से कुछ दिन पहले तक हालांकि उन्होंने दबी आवाज़ में इस बार इलेक्शन ना लड़ने के बारे में संकेत दे दिए थे, लेकिन फिर भी यहाँ पर समर्थकों का, कार्यकर्ताओं का आना जाना लगातार जारी था। लेकिन जैसे ही उम्मीदवार घोषित हुए, लोगों को जैसे इस घर से डर लगने लग गया। लोगों ने इस घर में आना जाना बिल्कुल बंद कर दिया, जैसे लोग इस घर का रास्ता ही भूल गए। आज देख सकते हैं, जहां एक तरफ यहां के लोकल उम्मीदवार जो इस बार भारतीय जनता पार्टी से खड़े हैं, उन पे, उनके घर पे एक बहुत गहमा गहमी का माहौल है। दूसरी तरफ इनके घर पे पिछले आज से 5 साल पहले की बात करें तो मेले लगे रहते थे, सैकड़ों की गिनती में लोग यहाँ आते थे। और आज शायद कोई BJP का कार्यकर्ता यहाँ पे आना तो दूर, इसके पास से भी निकलते हुए डरता है। अगर इस घर की बात करें, ऊपर झंडा तो लहरा रहा है, लेकिन यहाँ लोग नहीं हैं, भीड़ बिल्कुल भी नहीं है। ये घर है पूर्व केंद्रीय मंत्री pawanbansal। कहते हैं केंद्र में इनकी बहुत पैठ है, ऊपर तक congress में इनकी बहुत बड़ी पोजीशन है। ये बहुत बड़े दिग्गज नेता हैं। चंडीगढ़ से चार बार, लगभग चार बार ये चुनाव जीत चुके हैं।
पिछले दस साल जो रहे हैं वो इनके नहीं रहे। इस बार इनको फिर से बहुत मजबूत कैंडिडेट माना जा रहा था और चुनाव से बहुत दिन पहले यहाँ पे बहुत गहमा गहमी का माहौल, मीटिंग्स, कार्यकर्ताओं का आना लगातार जारी हो गया था। लेकिन जैसे ही टिकट मनीष तिवारी जी की झोली में पड़ी, pawanbansal के घर का रास्ता कार्यकर्ता भूल गए। हालांकि कुछ कार्यकर्ताओं ने इनकी फेवर में इस्तीफे दिए, लेकिन हुआ क्या? कुछ भी नहीं। ना तो इनको हाई कमान से कोई मनाने आया जैसा कि सुनने में आ रहा है, ना ही कोई कार्यकर्ता इनके घर पे आया। और आज ये जो घर हैं ये उन कार्यकर्ताओं की, उन लोगों की इंतजार कर रहे हैं, पर इन ईंटों की दीवारों को ये नहीं पता कि लोग कुर्सी को सलाम करते हैं, लोग चढ़ते सूरज को सलाम करते हैं। किसी शायर ने बहुत खूब कहा है, या वो खफा थे हमसे या हम खफा थे उनसे, कल अपना जमाना था आज उनका जमाना है।